बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं वेलकम करती हूँ आपका अपने यूट्यूब चैनल dressing mania पर। आज की वीडियो में मैं आपको pintucks को प्रॉपरली stitch करने के मेथड शेयर करने जा रही हूँ। होता यह है कि शर्ट्स के ऊपर, ट्राउज़र्स के ऊपर, हर जगह इवन के दुपट्टास के ऊपर हम pintucks को आजकल stitch कर रहे हैं टू डिज़ाइन आवर dresses. अब यहाँ पे मैंने फोर डिफरेंट पीसेस लिए हैं। एक के बैक के ऊपर मैंने ज़ीरो का बुकरम पेस्ट कर दिया है, लेकिन बाकी तीन एज इट इज़ रहने दिए हैं, यानी मैं आपको बुकरम के साथ भी इसे stitch करके दिखाऊंगी और बुकरम के बगैर भी। अब यहाँ पे तीन तरह के pintucks stitch करने के ऑप्शंस होते हैं, लंबाई के रुख पे, चौड़ाई के रुख पे और डायगोनल। डायगोनल मीन्स बायस या तिरछेपन पे। मैं आपको तीनों डिफरेंट तरीके से तीन डिफरेंट फैब्रिक पीसीस के ऊपर stitch करके बताऊंगी और साथ में मैं कंट्रास्ट कलर का थ्रेड रखूंगी ताकि आपको समझने में आसानी हो जाए। लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बता देती हूँ कि हम निशानात किस तरीके से लगाते हैं। अब यहाँ पे जिस तरीके से भी हम निशान लगाएंगे, मैं आपको निशानात लगाए बग़ैर भी इसको प्रेस करके बताऊंगी, लेकिन जो चीज़ें ज़रूरी हैं उनको फॉलो करेंगे तो आपकी pintucks भी इंतहाई नफासत के साथ stitch हो जाएंगी। आप यहाँ पे या तो पेंसिल का इस्तेमाल कर सकते हैं या टेलरिंग चॉक का। टेलरिंग चॉक वो इस्तेमाल कीजिएगा जिसके निशानात चले जाते हैं। फैब्रिक की सीधी साइड के ऊपर जितनी चौड़ाई के ऊपर हमें pintuck stitch करने होते हैं उसके निशानात लगा लेने हैं। सबसे पहला फैब्रिक मैंने वो लिया है जिसके ऊपर लंबाई के रुख पे मैं pintuck stitch करूँगी। आपके सामने ही मैंने दो मुख्तलिफ़ जगहों पे, मैंने पूरी एक लाइन ड्रॉ नहीं की है, दो मुख्तलिफ़ मकामात के ऊपर निशानात को मार्क किया है। अब दूसरा ऑप्शन ये है कि आप चाहें तो फ़र्ज़ करें कमीज़ की लंबाई लंबी होती है, ढाई मीटर का हमारा दुपट्टा होता है, तो उस पूरे को तो हम इस तरीके से नहीं प्लीट stitch कर सकते या pintuck stitch कर सकते। तो वो बहनें जो बिल्कुल बिगनर्स हैं वो पहले एक स्ट्रेट लाइन सीधी तरफ ड्रॉ कर लें, फिर बता रही हूँ कि चौक वो इस्तेमाल कीजिएगा जो आसानी से निकल जाए। आजकल ड्राई चौक भी मिल जाते हैं। अब एक निशान से दूसरे निशानात पर, अच्छा पहली जो मैंने लाइन यहाँ पे ड्रॉ कर दी है वो बिल्कुल बिगनर बहनें या वो बच्चियाँ वो पूरी स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर दें और फिर उस लाइन के ऊपर इसकी क्रीज बिठाएं। कभी भी इसको पकड़ के आप लोगों ने ऐसे ही stitch नहीं करने बैठ जाना। इस्त्री करने का एडवांटेज ये होता है कि कपड़े की जितनी खिंचाई या जितना उसके अंदर खिंचाव आना होता है, लचक होती है, वहीं सिमट जाती है। दूसरा ऑप्शन मैंने जो निशान लगाया है दो मुख्तलिफ कॉर्नर्स पे लगाया। बाज़ औक़ात होता है कि हमें आठ दस इंच का फैब्रिक ही pintuck को stitch करना होता है, तो उसके लिए ऑप्शन परफेक्ट है कि आप उसके दो कॉर्नर्स के ऊपर निशानात लगा लीजिए। अब जो पहली pintuck आपने प्रेस करके रखी हुई है उसको दोबारा से प्रेस में नहीं लेकर आना, इस तरीके से, और इस तरीके की नोक से इसे आयरन करना है। और तीसरा ऑप्शन ये है कि आप उसके अंदर कोई एक आ, मतलब तीन चार जगहों पे निशानात लगा लें, निशान से निशान मैच कर दीजिएगा और फिर आपको आराम से प्लीट को आयरन करना आसान हो जाएगा और एक जितने गैप पे आएगी। अच्छा, जब भी हम इसको प्रेस करते हैं ना तो पहले फिंगर प्रेस कर लिया करें ताकि आपको अंदाज़ा हो कि कहीं से ज़्यादा कहीं से कम तो नहीं है। चले जी, यहाँ पे मैंने लंबाई के रुख पे पहले क्रीज बिठा ली है, फिर मैं आपको दिखाती हूँ ज़रा फुट। ये है प्रेसर फुट हमारी मशीन का, इसके ऊपर सारी गेम डिपेंड करती है हमारी pintucks की। तो इसके दो लेग्स होती हैं, तो हम लोगों ने pintuck की जो यानी फोल्ड किया हुआ हिस्सा जिस तरफ रखना होता है वो हमारे दूसरे फुट से बाहर की तरफ नहीं जाना चाहिए। मैं और क्लोज करके आपको दिखा रही हूँ, ये वाला जो लेग है राइट साइड पे जिसको मैं ऑल से शो करने की कोशिश कर रही हूँ, तो नीडल हमारी सेंटर में होती है और ये वाली जो pintuck का हिस्सा होता है ना हमारा फोल्डेड, ये अमूमन मैं राइट साइड पे यानी मशीन के अंदर वाली साइड पे रखा करती हूँ। तो यहाँ पे मैं आपको बोर्ड के ऊपर मेंटेन करके दिखा रही हूँ। ये वाइट लाइन देख रहे हैं आप जो इसके साथ साथ आ रही है, नीडल के साथ राइट हैंड साइड पे जो फुट है उससे ये कपड़ा हमारा क्रॉस नहीं करना चाहिए। अच्छा, अब इस्त्री करने का एडवांटेज ये हो गया कि हम कपड़े को खींचेंगे नहीं, बस उसको हाथ में पकड़ के ढीले ढीले छोड़ते चले जाएंगे। मशीन के टांके का साइज़ यहाँ पे वही रखना है जो हम लोग सिलाई करते हैं, ना कम करेंगे ना ज़्यादा करेंगे। जहाँ से स्टार्ट करना है वहाँ पे तकरीबन एक दो पॉइंट टू इंचज़ के करीब कपड़ा छोड़ के, बिल्कुल कोने से कोने की सिलाई लगाना स्टार्ट मत कीजिएगा, अमूमन वहीं पे धागा फंस जाता है मशीनों का। ये देखिए पहली सिलाई लगा ली, एक सिलाई और लगा के दिखाऊंगी। मैंने सारी डिटेल से एक वीडियो बना दी है ताकि वो बहनें जिनको pintuck stitch करते हुए इश्यूज़ होते हैं उनको यहाँ पे सोल्यूशन मिल जाए। मेरी कोशिश रहेगी कि इसी तरह प्लीट्स को स्टिच करना और बॉक्स प्लीट को स्टिच करना भी आपको बता दूँ ताकि आप लोगों के काम में भी नफासत आनी शुरू हो जाए। चलो जी, दूसरे वाले ही प्लीट को मैं स्टिच कर रही हूँ। अच्छा, यहाँ पे आपको थोड़ा सा मशीन फास्ट लग रही है, लेकिन स्टार्टिंग में आप लोगों ने मशीन धीरे धीरे चलानी है। अच्छा जी, यहाँ पे दूसरी प्लेट स्टिच कर दिया मैंने। अब यहाँ पे इसको मैं लेकर आ गई हूँ बोर्ड के ऊपर, लेकिन मैंने इसे आयरन नहीं करना, आयरन मैं एक साथ करूँगी। अब यहाँ पे मैं निशानात लगा रही हूँ कपड़े की चौड़ाई के रुख पे, लेकिन इसके एक साइड पे एक एक इंच का निशान लगा रही हूँ। अच्छा, ये प्लेट हाफ इंच के भी गैप से लग सकती हैं। पॉइंट फोर इंच जो एक चौथाई हिस्सा होता है हमारा, उसके हिसाब से भी ये आप पे डिपेंड करता है आपने किस तरीके से लेके चलना है काम को। अब इसके एक तरफ तो मैंने एक एक इंच के निशानात लगा दिए हैं, लेकिन दूसरी तरफ कोई निशान नहीं लगाए, तो इसका मतलब है अब आप थोड़े से एडवांस हो जाएंगे तो आपको ये इस्त्री करनी आ जाएगी। और अगर आप लोगों ने इसको ऐसे ही विदाउट प्रेसिंग के अंदाजे से करना शुरू किया ना, तो फिर कहीं से प्लीट बड़ी कहीं से छोटी होगी, जो अमूमन बहनें मुझसे शिकायत करती हैं। अब हम डायगनल भी कर लेते हैं। डायगनल बोलते हैं तिरछे को, तो अब तिरछा एक कोना उठा के दूसरी तरफ ले जाएं, इस तरीके से इसको कर दें प्रेस।
इसके ऊपर तो बिना निशान के ही मैं आपको फोल्ड करके दिखा देती हूँ। ये देखिएगा, अब दूसरा हिस्से को पकड़ के खींचिएगा मत, इस तरह करके प्रेस नहीं करना है। कपड़े की जो शेप होती है ना वही मेंटेन करनी है हम लोगों को। ये देख लीजिए इस तरीके से। अब जितना गैप रखना है उतना गैप इसके अंदर रखते चले जाना है और इसको प्रेस करते जाना है। प्रेसिंग जस्ट दो से तीन मिनट लेती है, इससे ज़्यादा काम नहीं होता इसका। अच्छा, बुकरम वाला तो बहुत ही आसान है, सीधा वाला तो उस कपड़े में भी सीधा लंबाई के रुख पे ठीक बनती है। तो मैं यहाँ आपको डायगोनल लाइन बना के दिखा देती हूँ, जिसके बैक के ऊपर ज़ीरो की बुकरम पेस्ट किया और चौड़ाई के रुख पे एक लाइन बना के दिखा देती हूँ ताकि मसला ही ना रहे। चलिए जी, यहाँ पे सिलाई स्टार्ट करते हैं। चौड़ाई के रुख पे पहले हम प्लीट्स को स्टिच करेंगे या पिन टक। अच्छा, पिन क्यों कहा जाता है? जो बारीक सी पिन होती है ना वो इसके अंदर से गुजर सकती है, बस इस वजह से पिन। और टक का मतलब होता है हमने कपड़े को टक कर दिया है, यानी उसके ऊपर सिलाई लगा के उसे बंद कर दिया है। अच्छा जी, ये हो गया। अब ये दूसरी वाली भी मैंने कहा एक दो आपको स्टिच करके ही दिखा दूं ताकि ये नीचे से कपड़े को निकालते जाना है, ये ना हो कि हम लोगों ने सिलाई करते हुए दूसरा कपड़ा इसके अंदर दे दिया। सिलाई करते हुए आपकी आंखें जो हैं वो प्रेशर फुट राइट वाला जो उसकी लेग है उसके साइड पे होनी है। मशीन मशीन की स्पीड तेज़ नहीं होनी है। जब आपको प्रैक्टिस हो जाएगी भले आप फिर फास्ट काम करें। तो क्या ट्रिक टिप्स मैंने आपको दी हैं कि आयरन करना है, दूसरा ये कि प्रेशर फुट को देखना है, और तीसरा ये कि आपने टांके का साइज़ वही रखना है जो सिलाई करते हुए करते हैं, और चौथा ये कि सिलाई करते हुए आपने कपड़ा खींचना नहीं है, पांचवा ये कि आपने अपने प्रेशर फुट को यहाँ पे इस तरीके से इसकी राइट लेग के साथ साथ कपड़ा लेके चलना है। उम्मीद है आपको समझ आ गई। अगर कोई चीज़ मैं आगे पीछे भूल गई हूँ और या रिपीट कर दिया तो उसके लिए माजरत। अच्छा जी, अब यहाँ पे इसकी डायगोनल, डायगोनल को तो खींचना ही नहीं ना सिरे से ही, इसको तो हल्के हल्के हाथों से थोड़ा थोड़ा आगे बढ़ा के, और डायगोनल पे कहीं ना कहीं चुन आ जाया करती है तो थोड़ा एहतियात से यहाँ पे काम करने की ज़रूरत है। इस तरह तो हम बॉक्स भी बनाते हैं ना आजकल, ट्राउज़र के बॉटम के ऊपर भी बनती हैं। लीजिए जनाब, यहाँ पे सारी मैंने स्टिच कर दी है। मैंने कहा कि आपको बुकरम के ऊपर भी डिफरेंस बताऊँ। बाज़ dresses में ऐसा होता है कि हमें बुकरम भी इस्तेमाल करना पड़ता है, तो मैं मैं थोड़ा आगे चल के आपको बताती हूँ कि बुकरम कहाँ कहाँ यूज़ कर सकते हैं हम लोग। वैसे तो आप मेरे प्रोजेक्ट्स में ये देख चुके हैं। ये देखिए, इसको भी मैं इस तरीके से, और एक चीज़ मैं और बता दूँ आपको कि जब हम स्टिचिंग स्टार्ट करते हैं pintuck की, तो पहले नीडल जो अंदर की तरफ हम रखते हैं ना मशीन में, वो हम लोगों ने यानी कपड़े के ऊपर वो हाथ से थोड़ा सा बैलेंस कर लिया करें, एकदम से मशीन मत चलाया करें क्योंकि वो बिल्कुल बारीक सा हिस्सा है ना सिलाई का, तो वो इसके धागा वागा फंस सकता है। और ये देखिए मैंने थोड़ा सा और मज़ीद, ये देखिए अब आपको नज़र आ रहा है, मैंने एक हाथ में कैमरा उठाया हुआ था और साथ साथ मैंने कहा कि आपको अंदाज़ा भी दे दूँ कि किस तरीके से स्टिचिंग होती है। चले जनाब, यहाँ पर मैंने सारी की सारी प्लीट्स को, प्लीट्स में बार बार कही जा रही हूँ है, वैसे ये प्लीट्स ही की एक किस्म है pintuck.
ये लंबाई थी, ये चौड़ाई थी, ये डायगनल है, ये बुकरम है। बुकरम वाला देखें विदाउट आयरन ही कितना नफीस बना है, लेकिन हम उसको भी अभी ठीक करते हैं। सबसे पहले हम लंबाई वाले pintuck को पकड़ते हैं। अब जो आपने काम करना है, pintuck की एक डायरेक्शन रख लेनी है, या सीधी तरफ उसको इस्त्री करना है या उल्टी तरफ। अब जो मैं इस्त्री कर रही हूँ ना, वो विदाउट स्टीम है। अभी इसको मैं पलट के बैक साइड के ऊपर जिस तरफ इसकी डायरेक्शन रखी है, एक तरफ तो इस्त्री जो होती है उसका बोझ होता है, ये देख लें मैं करीब करके दिखा रही हूँ, पीछे ये हिस्सा नहीं आना चाहिए। दूसरी तरफ आपने अपने हाथ से थोड़ा सा कपड़े को उठा के खींचना है ताकि इसकी पीछे से जो चुन्नट सी बनी हुई है वो ख़त्म हो जाए। ये लकड़ी मैं इसलिए इस्तेमाल करती हूँ कि मेरी इस्त्री बहुत ज़्यादा गर्म हो जाती है तो हाथ में उठाना मुश्किल हो जाता है फैब्रिक मेरे लिए। अच्छा जी, अब इसको मैं प्रॉपरली आयरन करूँ। अब इसको आपके dresses भी बन जाते हैं तो आयरन कैसे किया जाए? तो आयरन करने के लिए जब इसकी प्लीट की डायरेक्शन बैठ गई है तो आप ऊपर नीचे लंबाई में कर सकते हैं, लेकिन towards the direction of pin tuck, इसकी भी डायरेक्शन है। ये देख लीजिए आपके सामने मैंने इसे आयरन कर दिया। अब इसकी चौड़ाई वाली pintuck को हम लोग इस तरह हल्का सा खींच के और प्रेस करते हैं, बहुत ज़्यादा भी नहीं खींचना। और बैक साइड पे इसकी ये वाले हिस्से पे जो चुन्ने आती हैं उसको ख़त्म करना है स्टीम आयरन से, और दोबारा इसे फ्रंट से प्रेस कर देना है। लीजिए इसकी डायरेक्शन एक तरफ को हो गई है और नफासत से pintucks स्टिच हो गई हैं। ये देखिए, अब बारी आती है हमारा जो डायगोनल पीस था उसको भी हम आयरन कर देते हैं। इसको तो बहुत ज़्यादा एहतियात से करना है, ज़्यादा खींचेंगे तो कपड़े की वहीं कान निकल जाएगी। ये देखिए इस तरीके से बैक से दोबारा इसकी चुन्ने निकालने के लिए बैक से इसे स्टीम आयरन करेंगे अब की दफ़ा, और फ्रंट की तरफ इसे ले जाके। अच्छा नीचे से देख रहे हैं आपके सिलाइयाँ, वाइट कलर का धागा मैंने जानबूझ के इस्तेमाल किया था कंट्रास्ट में ताकि आपको पता चल जाए कि इस इतना इसने खुलना है। और ये तो बुकरम वाला तो बहुत ही आसान है। अब बुकरम वाला कहाँ इस्तेमाल करेंगे, जिसके पीछे आपने पलटा पलटा के लगाना है। ट्राउज़र का बॉटम हो गया, कफ़ें हो गई, या फिर बैक तीरा हो गया जिसके ऊपर आपने कोई ऐसा या गला ऐसा हो गया जिसके बैक के ऊपर आपने ज़रूर कपड़ा लगाना है, ठीक है। तो ये सब कुछ था जो मुझे आपसे शेयर करना था, और ये सारी की सारी लंबाई, चौड़ाई, डायगनल और बुकरम के ऊपर मैंने आपको स्टिच करके बता दिया है। और आप मेरे चैनल पे इसे गाहे बगाहे देखते हैं और मुस्तकबिल में देखते रहेंगे कि मैं pintucks को कैसे स्टिच करती हूँ। तो मैं बस इन्हीं बातों का ख्याल रखती हूँ। उम्मीद है आपको समझ में आई होंगी। अगर आपको मेरी एफर्ट्स पसंद आती हैं तो please like my video, subscribe to my channel, hit on the bell notification for more updates. मिलती हूँ किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नए प्रोजेक्ट, किसी नए आइडिया के साथ। इस तरह की वीडियोस मैं बनाती रहूँगी ताकि आप लोगों के काम आ सकें। जनाब मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।